सो हे फैमिली, कैसे हो आप लोग? तो दोस्तों U R M series episode two में आप सब लोगों का स्वागत है, यानी कि underrated movies में आप सब लोगों का स्वागत है। आज के वीडियो में बात करने वाला हूँ एक ऐसी अंडररेटेड movie के बारे में, जिस movie को देखने के बाद आप लोग खुद बोलोगे कि भाई कसम से मजा आ गया, इस फिल्म के बारे में हम लोगों को पता भी नहीं था। मतलब यार अगर आप लोगों ने इस movie को अभी तक नहीं देखा तो मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि आप लोग इस movie को काफ़ी जल्दी जाकर देखो, क्योंकि यार ये सी फिल्में काफ़ी कम बनती है। इस फिल्म को देखने के बाद मैं गारंटी से बोल सकता हूँ कि आप लोगों को भी जो है एक परसेंट भी शिकायत नहीं होगी कि मैंने आप लोगों की movie क्यों सजेस्ट करी, क्योंकि यार ये फिल्म जो है अपने आप में एक ऐसी अंडररेटेड movie है जिस फिल्म को ऑस्कर के लिए भी नॉमिनेट किया जा सकता है। मतलब हर पब्लिक चाहती है कि इस फिल्म को ऑस्कर मिले, क्योंकि इस टाइप का सिनेमा तो यार हम लोगों को देखने के लिए मिलता ही नहीं है। रियल लाइफ स्टोरी है तो आप लोग जाकर ज़रूर देखेगा। इस फिल्म का नाम है ट्वेल्थ फेल। I hope आप लोगों ने ये movie देख ली होगी, लेकिन इस फिल्म के कुछ ऐसे सीन्स के बारे में बात करने वाला हूँ जो कि काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है एंड जिसकी वजह से ये फिल्म जो है एक प्रॉपर underrated movie बन जाती है। देखो इस फिल्म का जो बजट है वो मात्र 20 करोड़ था, लेकिन 20 करोड़ के बजट में बनने वाली इस फिल्म ने लगभग जो है 70 करोड़ की कमाई करके जो इतिहास रच दिया है। क्योंकि यार ऐसी अंडररेटेड फिल्म जो है हम लोगों को काफ़ी कम देखने के लिए मिलती है, जिस फिल्म में हम लोगों को बिल्कुल नया चेहरा देखने के लिए मिले। इस फिल्म में जो एक्टर हम लोगों को देखने के लिए मिले वो शायद आप लोगों ने आज से पहले कभी देखे ही ना हो, या फिर देखे हो तो आप लोगों को याद नहीं होगा। लेकिन इन एक्टर्स को लेकर जब इस फिल्म को बनाया गया कसम से मजा आ गया। एक तो इस फिल्म में हम लोगों को प्रॉपर देसी टच देखने के लिए मिला है, जिसकी वजह से जो है ये फिल्म काफ़ी ज़्यादा रियलिस्टिक लग जाती है। अभी मैं आप लोगों को बता दूं क्योंकि ये फिल्म जो है मनोज कुमार शर्मा के जीवन के ऊपर आधारित है, यानी कि एक बायोग्राफी है जिसे आप लोग बोल सकते हो। एंड ये एक ऐसी फिल्म है जिस फिल्म को देखने के बाद आप लोग जो है ज़िंदगी में काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट हो जाओगे। इस फिल्म को देख लिया ना कसम से आग लग जाएगी आप लोगों को मोटिवेशन की। इस फिल्म में मनोज कुमार शर्मा का जो किरदार निभाया इस एक्टर का नाम है विक्रांत मैसी। और मैं आप लोगों को बता दूं कि इन एक्टर ने तो जो इस फिल्म में जान डाल दी, और इनके साथ हम लोगों को मेधा शंकर जो कि श्रद्धा के किरदार में देखने के लिए मिली थी। एंड इस फिल्म की स्टोरी के बारे में बात की जाए तो इस फिल्म की स्टोरी काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, लेकिन इस फिल्म की स्टोरी के कुछ ऐसे डार्क साइड हम लोगों को फिल्म में देखने के लिए मिले, जिसकी वजह से ये फिल्म हर किसी से कनेक्ट कर पाती है। हद से ज़्यादा घर की स्थिति खराब होने के बावजूद भी एक लड़का आईपीएस ऑफिसर बनकर सामने आता है, कसम से मजा आ जाता है इस फिल्म को देखकर। मैंने इस फिल्म को एक बार देखा, दो बार देखा, और मैं इस फिल्म को जब भी देखूंगा ना कसम से मोटिवेशन की आग लग जाएगी। और आप लोग भी इस फिल्म को ज़रूर देखेगा, क्योंकि यार ये सी फिल्म काफ़ी कम बनती है, जैसा कि मैं बार बार आप लोगों से बोल रहा हूँ। एंड आप लोग जब इस movie को देखोगे तो आप लोग खुद बोलोगे कि यार इस फिल्म को ऑस्कर दे दो, मतलब यार इस टाइप की movies को ऑस्कर क्यों नहीं मिलता। तो यार मैं तो एक ही चीज़ बोलना चाहूँगा भाई, फिल्म गजब है, ये फिल्म सबसे ज़्यादा अंडररेटेड है, तो आप लोग इस movie को ज़रूर देखेगा। बाकी आप लोगों की क्या राय है कमेंट करके बताना ज़रूर।
सो, दोस्तों आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा और अपनी पर्सनल राय भी हमारे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। बाकी ऐसी और वीडियोस देखने के लिए आप हमें FACEBOOK पर, INSTAGRAM पर फॉलो कर सकते हो, TWITTER अकाउंट पर फॉलो कर सकते हो। एंड मिलती हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।